Don't forget to subscribe for more and press the bell icon to never miss any video.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। Eid कुर्बान भी नज़दीक आ रही है तो आज मैंने सोचा आपको एक बड़ा special grill and barbecue masala बनाना सिखाऊं ताकि Eid वाले दिन आपके लिए बहुत आसानी हो और आप जो भी बनाना चाहें उसे स्पेशल बना सकें। चाहे आप mutton, mutton chops, beef, chicken या चिकन विंग्स पर लगाइएगा और थोड़ा सा ऑयल शामिल कीजिएगा। मैरिनेट करके रेस्ट देने के बाद कुछ और शामिल किए बगैर, यानी एक्स्ट्रा फ्रेश अदरक लहसुन, नमक, लीमू या सिरका वगैरह कुछ भी आपको और शामिल नहीं करना पड़ेगा। सब कुछ मैं इसी मसाले में मैं शामिल करूंगी, जो कि ये मसाला आपके लिए बहुत आसानी कर देगा और इजीली आप इसे ग्रिल, बारबेक्यू या बेक कर सकेंगे। तो इस मसाले को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ सुर्ख मिर्च पाउडर 100 ग्राम, नमक 75 ग्राम, लहसुन का पाउडर 35 ग्राम, अदरक का पाउडर 15 ग्राम, Chinese salt 50 ग्राम, Chaat masala 25 ग्राम, Mustard powder 15 ग्राम, हल्दी 15 ग्राम, Chicken powder 35 ग्राम और टाटरी 15 ग्राम ले लीजिएगा। तो सबसे पहले आप डाल लें सुर्ख मिर्च पाउडर, नमक, लहसुन का पाउडर, अदरक का powder, Mustard powder, Chaat masala, हल्दी, Chicken powder, टाटरी और Chinese salt डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आप इसे एक दफ़ा छान लीजिएगा ताकि इसमें कोई गुठली वगैरह ना रह जाए। अच्छी तरह छानने के बाद आप इसे किसी एयर टाइट डब्बे में डालकर रख लीजिएगा।
लीजिए, ज़बरदस्त Eid special grill and barbecue masala तैयार है। एक किलो गोश्त के हिसाब से एक टेबलस्पून भरकर हीप्ड आप ये मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ सिर्फ क्वार्टर कप ऑयल या देसी घी या मक्खन पिघला कर शामिल कर दीजिएगा और मज़ेदार सा barbecue ग्रिल या बेक कीजिएगा। और इसी मसाले को इस्तेमाल करते हुए मैं आपको ग्रिल करके भी दिखाऊंगी। तो मेरे वीडियोस देखते रहिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप एंजॉय कर सकें। तो special grill and barbecue masala ज़रूर बना कर रखिएगा ताकि Eid के दिन आपको आसानी रहे। और जाने से पहले एक हदीस पाक शेयर करना चाहूँगी। हदीस पाक इस तरह से है।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो शख्स हदस करे उसकी नमाज़ कबूल नहीं होती जब तक कि वो दोबारा वज़ू न कर ले। एक शख्स ने पूछा कि हदस होना क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि पखाना के मकाम से निकलने वाली आवाज़ या बेआवाज़ वाली हवा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।